कभी कभी होता क्या है कि अचानक से मीठा खाने का मन हो जाता है और आपका कोई भी काम करने का मन नहीं करता है, आटा गूंदने का मन नहीं करता है, ज़्यादा मेहनत करने का मन नहीं करता है, तो ये वीडियो आपके लिए है। झटपट से पराठा बनेगा बिना आटा गूंदे हुए। चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने आटा लिया है, एक कप आटा लिया है। किसी भी एक छोटी वाली कटोरी या कप से नाप ले लें और उससे एक कप आपको लेना है। इसमें थोड़ा सा यहाँ पर नमक और थोड़ा सा सोडा डालेंगे। तो यहाँ पर आपको बेकिंग पाउडर नहीं डालना है, सोडा डालना है, इसका आपको ध्यान रखना है। थोड़ा थोड़ा करके ही दोनों डालेंगे, एक एक चुटकी करके डालें। इसके बाद यहाँ पर मीठा अनुसार चीनी डाल दें। इतना आटा के लिए मैंने यहाँ पर तीन चम्मच चीनी डाला है। अगर बच्चे के लिए बना रहे हैं तो चार चम्मच चीनी डाल दें, थोड़ा ज़्यादा मीठा हो जाएगा। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। पहले ऐसे सूखा ही इसको अच्छे से मिला लें, उसके बाद इसमें पानी डालें। इसे जब आप इसको मिलाएंगे ना तो ज़्यादा लम्स नहीं पड़ेगा। अब इसमें पानी डालते जाएं और इसको मिलाते जाएं। तो एक साथ पानी नहीं डालें, एक बार पानी डालें, फिर इसको ऐसे मिला लें, फिर देखें कितना पानी लगेगा उस हिसाब से इसमें पानी डालें। तो मैं इसमें थोड़ा पानी और डालूँगी। मैंने टोटल आधा गिलास पानी डाला है और इसको अच्छे से मिलाएंगे। इतना आटा का बैटर बनाने में आधा गिलास से थोड़ा ज़्यादा पानी लग जाएगा। तो आप इसको लगातार इस तरीके से मिलाते रहें और पानी डालते रहें। यहाँ पर आप ध्यान से देखें घोल का कंसिस्टेंसी कैसा रहता है, उतना ही पानी डालें। तो जब आप इसको इस तरीके से मिलाएंगे ना तो इसमें लम्स नहीं रहना चाहिए, इसका ध्यान रखना है। और जब ऐसे उठाते हैं ये देखिए ये स्मूथली गिरता है इस तरीके से, जैसे केक का बैटर बनाते हैं। तो इसको इतना ही पानी डालना है बस, ये हमारा बैटर बन के तैयार है। चलिए अब दूसरी तरफ से तवा गरम करते हैं और फटाफट से एक दो बना के मैं आपको दिखाती हूँ। तो तवे पर ना थोड़ा सा तेल डाल दें, इससे हमारा जो पराठा है वो तवे पर चिपकेगा नहीं। तो इस तरीके से इसको आप बिना डो का पराठा भी बोल सकते हैं, चितवा भी बोल सकते हैं, मीठा पोहा भी बोल सकते हैं। तो ऐसे इसको स्पून से उठाना है और इस तरीके से एक जगह ही डालना है। और जब इस तरीके से ये अपने आप तवे पर स्प्रेड हो जाता है, लेकिन अगर नहीं होता है तो इसको इस तरीके से चम्मच से हल्का सा कर दें। देखिए मैं कैसे कर रही हूँ, इस तरीके से करेंगे तो आपको जितना बड़ा चाहिए ना उस साइज़ का इसको बना दें। अगर आपको खाना बनाने नहीं आता ना तो पहले मैं बोलूँगी छोटा छोटा ही बनाएं, और अगर आपको खाना बनाने का आदत है तो बड़ा बनाएं। एक बार आप बड़ा बना देंगे ना तो आपको पलटने में दिक्कत आएगी। इसके ऊपर से थोड़ा सा तेल डालेंगे जिससे ये दोनों साइड से अच्छे से पक जाएगा। इसको पकने में रोटी से थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, क्योंकि इसमें जो आटा का घोल है ना वो कच्चा रहता है, गीला रहता है, तो उसको पकने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है। तो आँच को मीडियम पर रखें और इसको इस तरीके से पलट दें और दोनों साइड से अच्छे से सेकें। इसको आप ऐसे चम्मच से दबा दबा कर इस तरीके से सेकें। इस तरीके से दबाएंगे ना तो ये कच्चा नहीं रहेगा, अंदर से कच्चा नहीं रहना चाहिए, इसका आपको ध्यान रखना है। ये सॉफ्ट होता है तो आपको ऐसे पता नहीं चलेगा कि कच्चा है कि पका है, लेकिन देखने से पता चल जाता है। इस तरीके से दबा दबा के एक साइड को एक मिनट के लिए पकाएं, फिर इस तरीके से पलटें, जलना नहीं चाहिए, इसका ध्यान रखना है। और दोनों साइड से अच्छे से क्रिस्पी करके सेक लें।
तो ये हमारा meetha paratha बन के तैयार है। एक पराठा यहाँ पर हमारा बन गया है। आँच को यहाँ पर मीडियम पर करके रखें, बिल्कुल कम भी नहीं करना है और तेल ज़्यादा नहीं डालना है तवे में, हल्का सा तेल डालना है, उसी में इसको सेक लेना है। तो इसको मैं निकाल लूँगी, उसके बाद इसी तरीके से मैं सभी पराठे को बना लूँगी। तो पहले मैं इसको साइड में रख देती हूँ। एक पराठा को बनने में दो से तीन मिनट लग जाता है। एक जगह ही इस तरीके से डालना है और हल्का सा इसको ऐसे स्प्रेड करना है और एक साइड को पकने देना है, उसके बाद उसको पलटना है, तुरंत नहीं पलटना है। ये बहुत ही आसानी से बन जाता है, इसको बनाने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। कोई परेशानी आती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसी तरीके से सभी पराठे को बना लिए हैं। मैं इसको प्लेट में रख दूँगी और यहाँ पर आप चाहें ना तो इसको चॉकलेट से गार्निश कर सकते हैं। तो मैंने ये वाला चॉकलेट लिया है, इस तरीके से इसको एक पीस तोड़ के ऊपर से ऐसे ग्रेट कर दे। इसमें आपको ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगा। यहाँ पर आप चाहें इसके ऊपर से चॉकलेट सिरप भी डाल सकते हैं, उससे भी इसका स्वाद बहुत बढ़िया आ जाता है। चॉकलेट के साथ पराठे का स्वाद बहुत बढ़िया आता है। तो आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करें, बच्चे को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ये रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाएं।